Gulbarga शहर के एमएसके मिल से राफे नामी तेरह साल का लड़का वर्ल्ड कप फुटबॉल खेलने स्वीडन जा रहा है, जहां ये इंडिया को रिप्रेजेंट करेगा। पूरे कर्नाटका में ऐसा पहली बार हुआ है, तेरह साल का लड़का under thirteen boys world cup football match के लिए सेलेक्ट हुआ है। Gulbarga शहर के लिए यह बेहद गर्व की बात है, इतनी कम उम्र में यह लड़का फुटबॉल मैच के लिए स्वीडन जाकर इंडिया को रिप्रेजेंट करेगा। तेरह साल की उम्र में इंडिया के लिए वर्ल्ड कप फुटबॉल खेलने स्वीडन जाता देख राफे के माँ बाप की खुशी का ठिकाना नहीं है। कलबुर्गी डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल एसोसिएशन से हेड कोच फरहान सर ने इस लड़के को ट्रेन कर तैयार किया है। Gulbarga शहर में आज से कुछ साल पहले तक फुटबॉल में नौजवानों की कोई दिलचस्पी नहीं थी। लाडा मार्टिन आईपीएस सर ने काफ़ी मेहनत कर फुटबॉल के लिए ग्राउंड और कोच तैयार किया है, जहां काफ़ी लड़के फुटबॉल ट्रेनिंग हासिल कर कर्नाटका स्टेट और इंडिया लेवल फुटबॉल मैच में हिस्सा ले रहे हैं। राफे के माँ बाप ने कहा, ये लोग राफे को फुटबॉल खेलने से मना करते थे क्योंकि फुटबॉल के चक्कर में राफे की पढ़ाई पर बुरा असर पड़ेगा। हेड कोच फरहान सर ने कहा, राफे को फुटबॉल ट्रेनिंग देने में इनके अलावा आकिब और ओसामा नामी जूनियर कोच का भी हाथ है, जो राफे के माँ बाप को रिक्वेस्ट कर राफे को फुटबॉल ट्रेनिंग दिए हैं, जो आज वर्ल्ड कप के लिए तैयार हुआ है। कलबुर्गी डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल एसोसिएशन के जरिए लाडा मार्टिन सर ने Gulbarga शहर में फुटबॉल मैच के लिए ऐसा क्रेज पैदा किया है कि राफे के अलावा और भी कई लड़के under thirteen Mumbai youth premier league के लिए सेलेक्ट हुए हैं। राफे ऑस्कर फाउंडेशन और एसकेएफ के बैनर तले under thirteen football match team के साथ इंडिया के लिए वर्ल्ड कप खेलने स्वीडन जा रहा है। Gulbarga शहर से पहली बार तेरह साल का लड़का फुटबॉल वर्ल्ड कप मैच में हिस्सा लेगा, ये शहर के लिए गर्व की बात है। राफे नामी ये लड़का Gulbarga शहर के एमएसके मिल इलाके का रहने वाला है और हुसैनी पब्लिक स्कूल का स्टूडेंट है। पूरी डिटेल जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें।
This video presented by Peace Islamic International School Branch Hagraga Road and Misbah Nagar Gulbarga. Students getting education for both the worlds. Best academic English education. Diploma in Arabic. 2023 admission started. Contact and visit school for more details.
Okay, uh, so first of all, my name is Farhan Shad, uh, the head coach for the Kalaburagi District Football Association. And uh, let me tell you, it's like Kalaburagi District Football Association is working from last three years in Kalaburagi, in which uh, we have senior team, we also have junior team as well. We keep training students, and the main motto is to create, you know, train students to an excel and create a platform for them. अब जैसे अब मैं राफे के बारे में बात करना चाहूँगा, he is a kid who was been identified one and half year, एक साल डेढ़ साल पहले। अब ये आइडेंटिफिकेशन कैसा हुआ था कि फॉर एग्जांपल एक टूर्नामेंट हुआ था जिसमें अ, हमने एक एक्स इंडियन प्लेयर को भी बुलाया था, हेनरी प्रिकार्डो को, मुंबई से, and he had come down to Gulbarga. तो वो टूर्नामेंट के अंदर जब मैंने इनका गेम देखा तो लाइक I was shocked कि ये इतना सा लाइक you know ये बच्चा जो है काफ़ी अच्छा खेल रहा है, इसके टचेस वचेस देख के। और इनका जो लाइक क्रेडिट है मैं इनको भी देना चाहूँगा।
हुसैन गार्डन के अंदर ये रहते हैं, हुसैन गार्डन जो एम एस के मिल में है, वहाँ पे ग्राउंड तो है नहीं, लेकिन बच्चे कैसे भी छोटे मोटे ग्राउंड के अंदर खुद अपने आप से प्रैक्टिस करके आ, खेलते हैं। तो वहाँ पे एक कोच है जो अभी कोच बन चुके हैं, वो भी Usama, he is a junior coach right now. तो उन्होंने थोड़ा बहुत इनको हेल्प किया, थोड़ा सा फुटबॉल का, you know, माँ बाप मना भी करते थे खेलने के लिए, तो बेचारा वो अपने तरफ से आ, बच्चों को ऑटो में लेकर आना, दिखाना, देखो सर ये अच्छा खेल रहा है, इसको थोड़ा आगे बढ़ाओ। तो उनका भी एक काफ़ी अच्छा हाथ है इसको आगे बढ़ाने में। फिर जब हम लोग ने इनको देखा तो फिर मुझे ऐसा लगा कि नहीं, ये बच्चा कहीं ना सही में कुछ अलग है और इसको कहीं ना कहीं पे एक प्लेटफॉर्म देने की ज़रूरत है। तो हमने पहले दूसरी एक पहले रिलायंस फाउंडेशन को हमने टच किया, वो, वो आए थे, उन्होंने इनका गेम भी देखा, ये शॉर्ट लिस्ट भी हुए थे पूना में, but then it's like unfortunately वहाँ पे नहीं हो पाया। फिर बाद में जब ट्रायल्स हुआ तो मुझे मालूम पड़ा कि मुंबई में एक लास्ट स्लॉट बचा है जहाँ पे ऑल ओवर इंडिया का ट्रायल चल रहा था, हर जगह पे चल रहा था, कोलकाता, चेन्नई, आसाम, यहाँ वहाँ सब जगह का ख़त्म हो चुका था, आखिरी मुंबई का बचा था। तो मैंने ऑस्कर फाउंडेशन को अप्रोच किया। अप्रोच करने के बाद उन्होंने बोला कि देखिए फरहान भाई सब जगह ख़त्म हो चुका है, फिर भी हम लोग एक ट्राई के लिए ठीक है आप लेकर आइए बच्चे को। जब मैं घर पर पहुँचा तो ऑब्वियसली gulbarga के अंदर ऐसा है कि जब सबसे ज़्यादा पढ़ाई को ज़्यादा, और पढ़ाई तो सीधी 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 बात है कि फर्स्ट प्रायोरिटी देना चाहिए पढ़ाई को, और ऐसा नहीं है, but then it's like parents के दिमाग में ये भी रहता है कि बच्चा अगर पढ़ाई में मार्क्स में कम ले रहा है तो वो स्पोर्ट्स ही उसका रीज़न है, तो फिर स्पोर्ट्स को बंद करा दिया जाता है या उसको खिलाया नहीं जाता है। तो I feel ये सही नहीं है, because sports is completely different और वो डिसिप्लिन सिखाता है। इनफैक्ट एक्सरसाइज करने से you know you have बहुत सी चीज़ें डेवलप होती हैं जिसकी वजह से स्पोर्ट्स उसको, मतलब मेरा मैसेज यही मैं पहुंचाना चाहूँगा कि अगर ये बच्चा अगर खेल रहा है तो उसको खेलने दो, अगर पढ़ाई वो कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है। ज़रूरी नहीं हर बच्चा हंड्रेड मार्क्स ले या नाइन्टी परसेंट मार्क्स ले, ज़रूरी नहीं है कि हर बच्चा इंजीनियर या डॉक्टर बनेगा, खिलाड़ी भी बन सकते हैं। अगर वो रुक जाता तो आज वो ये जगह पे नहीं होता था। पेरेंट्स को हमने कन्विंस किया, दो तीन घंटा हम घर के बाहर भी खड़े रहे थे, आप <laughs> इनके डैडी से पूछ सकते हैं, हम दो तीन घंटा खड़े रहे, नहीं भेजिए भेजिए, वो भे, आने को ही तैयार नहीं थे, फ़ोन उठाने को तैयार नहीं थे, but and at the end हमने ये सोचा अब इसका करेंगे क्या, मैं तो श्योर था कि ये बच्चा सिलेक्ट होगा कैसा भी करके। तो लाइक हाँ, फिर पेरेंट्स के दिमाग में बात समझ में आई, जब मैं, मैंने इनके मम्मी से भी बात किया तो ठीक है हाँ मैं कन्विंस करती हूँ ये वो करके कैसा भी हम इसको लेके गए। जब वहाँ पे लेके गए तो सबसे पहला नाम मुंबई में, मुंबई में इसी का सिलेक्शन हुआ। वहाँ से सिलेक्ट होने के बाद लाइक ऐसा था कि अब ये तो पड़ाव हो गया, तो वहाँ से आसाम, मणिपुर, केरला, यहाँ वहाँ से हर तरह हर जगह से हर स्टेट से बच्चे हैं। तो थर्टी स्टूडेंट्स वहाँ पे सिलेक्ट हुए और वहाँ से अब पूना में कैंप ली गई। तो ऑस्कर फाउंडेशन को सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने मतलब ये बच्चे का टैलेंट आइडेंटिफाई किया, उसके उन, उसी के उन्हीं की वजह से आज ये बच्चा स्वीडन जा रहा है। तो एसके फाउंडेशन जो है, एसके ग्रुप ऑफ कंपनीज, वो स्पॉन्सर्स हैं और ऑस्कर फाउंडेशन वही टीम को लीड कर रही है और ट्रेन किया उन्होंने पूना में। तो पूना में थर्टी डेज कैंप था, थर्टी स्टूडेंट्स थे, उसमें से अभी लास्ट सेवनटीन के अंदर आना वो भी बहुत बड़ी बात थी। इनफैक्ट कुछ सवाल ऐसे भी आए थे कि इसकी हाइट को लेके क्या, लेकिन इसका कॉन्फिडेंस इतना था कि मेरी हाइट कम है तो क्या होता, मैं एक्स्ट्रा, मतलब मैं तो कुछ ना कुछ करके दिखाऊंगा ही दिखाऊंगा। So that was something which he had faith in. And then हम, हमारा ट्रेनिंग भी थी जिसमें हम लोगों ने उनको बैकअप दिया, ट्रेन किया अलग अलग तरीके से। फिर देखिए हम लोग ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन से डी लाइसेंस कोच है, कोचेज सर्टिफाइड हैं और हमको मालूम है, एक्सपीरियंस भी है, तो किस तरीके का लेवल है, किस तरीके की ट्रेनिंग होती है, क्या एक्सपेक्टेशंस आगे हो सकते हैं, तो वो तरीके से हमने बच्चे को रेडी किया। रेडी होने के बाद जब ये पूना गया, वहाँ पे सिलेक्ट हो गया। सिलेक्ट होने के बाद अब इसका वीज़ा आ चुका है। Twenty third, sixteen to twenty third ये Gothia cup under thirteen world cup खेलने वाला है। इंडिया रिप्रेजेंट करेगा through S K F and Osco foundation. Osco foundation को कोचेस को भी मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, just because because of them it's like this. और ये सब का सबसे ज़्यादा जो मेन इंपॉर्टेंस या थैंक्स जाता है तो वो मार्टिन सर को ही जाता है, जस्ट बिकॉज पहले तो फुटबॉल यहाँ पे था ही नहीं, यहाँ पे की पहचान ही नहीं थी, लोग जानते ही नहीं थे कि like you know what is football, like यहाँ पे भी फुटबॉल होता है क्या। Martin sir has help, he has supported, in fact उनका काम होते हुए भी he used to support Kalaburagi. उन्होंने सबसे पहले आया आए and then it's like he had a meeting and all that, he started with an association. अभी ग्राउंड भी जो बन रहा है, अभी एमबीए नगर पुलिस स्टेशन के सामने स्टेडियम भी आ रहा है, it's going to be somewhere opening about in July और something. So we have a team. अब अभी gulbarga के अंदर we have somewhere about 15 coaches because of Ida Martin sir. We have under inter district team जो दो बार चैंपियंस रह चुकी है, just because of Martin sir and the players and the coaches whoever. Apart from that we also have under 13 team, under 12 team और KDFA Kalaburagi district football association जो काम कर रहा है फिलहाल मेरे ख्याल से लोगों को नहीं मालूम है, लेकिन यहाँ से बच्चे सिर्फ यही नहीं, आपको मैं और कुछ बच्चों के नाम लेना चाहूँगा जो राइट नाउ मुंबई में यूथ प्रीमियर लीग में सिलेक्ट हुए हैं, वो भी थर्टीन ईयर्स के ही हैं। एक शाजिब है जो स्पार्कल स्कूल से है, he is also thirteen years. One Malik Arjun from S R N Mehta school C B S E, he is also thirteen years. Tariq, he is from Tiny Pearl C B S E, and Faizan from Raichur, and what is name is Adil, he is from Rahmat Nagar, I don't know, I don't remember school name. ये पूरे पांच बच्चे राइट नाउ मुंबई में यूथ प्रीमियर लीग खेल रहे हैं, वहाँ पे क्वालिफाई भी हो चुके हैं लीग्स में, अभी नॉकआउट में आ गए हैं। अभी नॉकआउट इनका है, वो वहाँ पे भी खेल रहे हैं। और राइट नाउ आज ही वो लोगों की ट्रेन थी, वो लोग बैंगलोर भी जा रहे हैं बैंगलोर शूटर्स के लिए। अंडर सिक्सटीन के बाद इस साल हमारे लिए बहुत अच्छा रहा है क्योंकि काफ़ी बच्चे प्लेस हुए। अंडर सिक्सटीन के तीन बच्चे gulbarga KDF अकेडमी से भी सिलेक्ट हुए हैं। सीनियर में अगर आप बात करेंगे तो लास्ट ईयर रेहान जो है वो एलीट के लिए, मिल्लत एफसी के लिए मुंबई सिलेक्ट हुआ था। एंड इनफैक्ट इम्तियाज जो सी डैम से है वो नेशनल लेवल खेल के आया है जो सीनियर टीम से, तो ही ही प्लेड फॉर Karnataka और वो जो टूर्नामेंट अहमदाबाद में था। So this is the whole journey what we are working on and what we require is only support. Support in the sense कि मैं माँ बाप से यही कहना चाहूँगा कि इट्स नॉट दैट के अगर टीचर ने ये बोल दिया कि बच्चे के मार्क्स कम है तो अरे बाप रे ये पढ़ो पढ़ो पढ़ो, एंड ठीक है पढ़ो, पढ़ाई करो ज़रूरी है, बट देन बच्चा अगर छः साल का है, सात साल का, तो उसको ट्यूशन लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर हम बचपन से ही उसको ट्यूशन की आदत डाल रहे हैं तो हम ही उसको आदत डाल रहे हैं पढ़ने के लिए, पढ़ाने के। So it is better like let them study till eighth standard, let them play. यही उम्र है खेलने की, यही उम्र है पढ़ने की। So this is what our message is, like let them play, और पढ़ाई के साथ साथ देखिए, स्पोर्ट्स के साथ साथ पढ़ाई भी इंपॉर्टेंट है एंड पढ़ाई को इग्नोर नहीं करना है। जो बच्चा पढ़ाई नहीं कर रहा है उसका स्पोर्ट्स रुकाने के बजाय उसको कुछ ऐसा सोल्यूशन निकाले जहाँ पे वो पढ़ाई और स्पोर्ट्स को दोनों को साथ में लेके चले। अगर वो अगर, अगर ऐसा सोचे तो आज जो ये माँ बाप ने उन्हें स्टेप लिया है, इनके सपोर्ट की वजह से आज ये बच्चा जा रहा है। You know, documentation का काम, ये सब काम इन्होंने सब बहुत अच्छे तरीके से किया, एकदम अलर्ट थे and they are ready for it. So now we are happy that Rafe is going, and not only Rafe, we have different plans also. Maybe it's like आने वाले दिनों में और भी बच्चे आगे जाएंगे। Thank you.
Good evening everyone, अस्सलाम वालेकुम। मैं फादर ऑफ सैयद राफ़ी हुसैन का हूँ। You know Indian presentation के लिए जा रहे हैं स्वीडन के लिए, और फर्स्ट टाइम है जो gulbarga में फर्स्ट टाइम जो कर्नाटक से जा रहे हैं, और मैं, मैं मेरे को बहुत बड़ी खुशी है कि जा रहे हैं सो।
Representing India.
और जो इनको बढ़ावा दिए हैं फर्स्ट वन आकिब भाई, और वहाँ से स्टार्ट हुआ कैरियर उनका फुटबॉल का।
आकिब भाई
उसके बाद उसामा जो है वहाँ बाजू में रहते हैं हमारे, उन्होंने अच्छे से ट्रेनिंग दी उनको।
नहीं
फिर नेक्स्ट जो है ना, हम्म, फरहान सर जो है ना जो ट्रेनिंग दिए, और, और उन्होंने लिख जाके मुंबई में जो है ना, हम्म, टेस्ट करा के उनको जो है ना ये जो एस के एफ से जो थ्रू जा रहे हैं,
पूना पूना
तो फरहान सर से और Martin sir, Martin sir की वजह से जो है ना इनका सिलेक्शन हुआ है, और इनका इम्प्रूवमेंट और उनसे खुद सेल्फ भी बहुत अच्छा खेलते हैं।
Martin sir बहुत इम्प्रूवमेंट आया
और दूसरे माँ बाप को क्या कहना चाहेंगे सर कि जो स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट नहीं लेते हैं वो?
मैं तो इंटरेस्ट नहीं ले रहा था इनके लिए, और ये फरहान सर जो है ना बहुत ही फोर्स करके मेरे पास आके घर पे आके और इनको लेके जाते थे। और मैं बहुत बार इनको एजुकेशन को ये पढ़ेंगे फ़र्क पड़ेगा बोल के जो है ना मैं रोक रहा था इनको खेलने के लिए, मगर फुटबॉल में फरहान सर बोल रहे हैं बच्चे के बहुत टैलेंट है, आप उसको स्टॉप मत कराइए फुटबॉल के लिए।
मगर टैलेंट है इनमें बोल के थोड़ा सा।
तो मैं फिर उन्होंने कंटिन्यू लेके गए, ठीक है हम भी तो हेल्प कर दिए, ठीक है कंटिन्यू ले भेज भेजा दिए खेलने के लिए। मेरा नाम सैयद मोहसिन हुसैन, हुसैनी गार्डन।
गुड इवनिंग, मैं फ़रहत फ़ातिमा राफ़ी की मदर हूँ। मुझे खुशी है कि वो अपने टैलेंट को इम्प्रूव कर रहे हैं और कुछ, अम, इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए, अ, मेहनत कर रहे हैं इस चीज़ के लिए। टीम सपोर्ट और, अ, सबकी दुआएं हैं। होप सो अगर ये अच्छा विन करे पूरी टीम से तो एक प्राउड फील होता कि बच्चा कुछ अच्छा किया है gulbarga के कर्नाटका से।
Good afternoon. My name is Manjunath Patel. I'm uh, Vice Chairman of uh, Kalaburagi District Football Association. So, uh, first of all, I would like to thank Shri Ida Martin sir, IPS, uh, who has helped in uh, developing the football in Kalaburgi. So I would like to congratulate Mr. Rafe, who has been selected for Indian under 13 team, who is going to play the Gothia Cup in Sweden in the coming days.
This video presented by Peace Islamic International School Branch Hagraga Road and Misbah Nagar Gulbarga. Students getting education for both the worlds. Best academic English education. Diploma in Arabic. 2023 admission started. Contact and visit school for more details.